हेलो माय डियर स्टूडेंट, और आज हम जो है ट्वेल्थ क्लास ट्वेल्थ क्लास का जो है अध्याय नंबर ग्यारह है और नाम क्या है, जैविक खाद एवं जैव उर्वरक, इसकी चर्चा करेंगे। और जो भी विद्यार्थी कोर्स लेना चाहता है वो एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास का कोर्स वहाँ पर उपलब्ध है। बात करें हम डायरेक्ट जो है बुक से इसलिए पढ़ेंगे क्योंकि आपके पास भी बुक है, यदि आप पढ़ रहे हो ट्वेल्थ क्लास तो बुक लेके ही आप बैठें, तब ज़्यादा आपको समझ में आएगा। ठीक है, बुक अपने आप में ही एक नोट्स है, बहुत अच्छे नोट्स हैं और बहुत अच्छी डिटेल स्टडी भी है इसमें। ठीक है, जो सभी के लिए, और यहाँ पर जो भी क्वेश्चंस बनते हैं उनकी भी मैं चर्चा करूँगा, जो आपके जेट जेट एग्जाम में आपके लिए बहुत ज़्यादा वरदान साबित होंगे, वो क्वेश्चन भी हम डिस्कस करेंगे। चलिए थोड़ा सा फिर प्रारंभ करते हैं, स्टार्ट करते हैं भाई, थोड़ा सा जूम करके इसको प्रारंभ करते हैं। चलिए देखो क्या कह रहा है, देश में विगत कुछ वर्षों से अधिकाधिक उत्पादन प्राप्त करने के लिए रासायनिक उर्वरकों का अंधाधुंध अनियंत्रित प्रयोग किया जा रहा है, जिसके कारण मृदा स्वास्थ्य एवं मृदा में उपलब्ध लाभदायक जीवाणुओं की संख्या में भारी कमी हुई है। फलतः मृदा की उत्पादन शक्ति जो शक्ति है वो क्षीण हुई है। भाई आप देखो इतने केमिकल अंधाधुंध जो है केमिकल यूज किए जा रहे हैं, तो ऑब्वियसली बात है। आज देखो पहले जो है हम कहते थे मिट्टी है, है ना, जो भाई ये खेत है, आज क्या है, रेत है, भाई कुछ नहीं बचा है, रेत बचा है। क्यों? क्योंकि हम अंधाधुंध जो है उर्वरकों का, रासायनिक उर्वरकों का हम यूज कर रहे हैं, है ना, तो ये कहीं ना कहीं हार्मफुल है और इसके कारण जो हमारी जो उत्पादन जो शक्ति है वो क्षीण भी हो रही है और मनुष्य में भी रोग बहुत सारे जो डिजीज हैं वो पैदा हो रही हैं। ठीक है भाई, चलिए और क्या है, अतएव मृदा को स्वस्थ बनाए रखने और उत्पादन के लिए लक्षित उत्पादन, मतलब आ, हमारा जो उत्पादन का लक्ष्य होता है कि भाई इतना उत्पादन लेना है, लक्ष्य उत्पादन प्राप्त करने के लिए उत्पादन लागत कम करने हेतु एवं पर्यावरण और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से यह आवश्यक है कि रासायनिक उर्वरकों जैसी कीमती निवेश के प्रयोग को एक हद तक कम करके जैविक खाद के प्रयोग को बढ़ावा दिया जाना चाहिए। भाई देखो हमारा उद्देश्य क्या है, इस चैप्टर के माध्यम से क्या सूचना दी जा रही है कि आपको रासायनिक जो उर्वरक हैं उनका कम से कम यूज करना। क्यों? क्योंकि रसायनों के जो एक दीर्घकालीन जो प्रभाव हैं वो बहुत ज़्यादा हार्मफुल होते हैं, देखने को मिलते हैं। फिर मृदा में जो लाभदायक सूक्ष्मजीव हैं वो भी नष्ट हो रहे हैं।
इसके अलावा हमारा जो हम कह सकते हैं कि भाई जो हमें उत्पादन चाहिए वो उत्पादन परफेक्ट वे में नहीं मिल पा रहा है, पर्यावरण नष्ट हो रहा है। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप रसायनों के जो रसायन हैं, जो रासायनिक जो उर्वरक हैं या रासायनिक आपके जो फर्टिलाइज़र हैं, सॉरी रासायनिक आपके जो है खरपतवारनाशी हैं, कीटनाशी हैं, इनका आप कम से कम उपयोग करो। इतना ही उपयोग करो जितना ज़रूरी है, जिससे पर्यावरण का भी समन्वय बना रहे, जो पर्यावरण है उसका भी समन्वय बना रहे और टिकाऊ हम कह सकते हैं कि जो टिकाऊ खेती है उसकी तरफ हम बढ़ सकें, है ना। पर्यावरण में जो लाभदायक जो कीट हैं जो हमारे लिए बेनिफिशियल है वो भी हमारे लिए रहें, कि रसायनों के कारण जो लाभदायक जो कीट हैं वो नष्ट हो रहे हैं। तो ये प्रस्तावना में हम कहना चाह रहे हैं। फिर आगे और बढ़ते हैं। कॉपी मैंने कहा कि पुस्तक लेके बैठे हैं तो पुस्तक लेके बैठे ही भाई। आगे क्या कहना चाह रहे हैं, जैविक खाद का तात्पर्य रासायनिक रूप से कार्बोनेट पदार्थों से है जो सड़ने गलने पर जीवांश पैदा करती हैं। आपसे पूछा जा सकता है कि जीव जैविक खाद का तात्पर्य क्या है। देखो जैविक खाद का मतलब ये कि आपको जो रासायनिक जो उर्वरक हैं उनको यूज नहीं करना है। क्या यूज करना है, जो आपके कार्बनिक पदार्थ हैं उनसे बने हुए जो प्रोडक्ट हैं उनको आपको यूज करना है ना। आपके जो जैविक उर्वरक हैं, जैविक आपको कंट्रोल करना है, मतलब सब कुछ आपको जैविक करना है, किसी भी रसायन का आपको यूज नहीं करना है। वही आपकी क्या है, जैविक खेती होती है हम कह सकते हैं। तो जैविक खाद से तात्पर्य यहाँ पर क्या कहा गया है कि रासायनिक रूप से कार्बनिक पदार्थों से जो सड़ने डलने पर जो जीवांश पदार्थ पैदा होती है वो आपकी जीवांश खाद होती है। जीवांश खाद मतलब जीव का अंश, वो खाद। इनमें वे सभी पोषक तत्व मौजूद रहते हैं जो कि पौधों की वृद्धि के लिए सहायक होते हैं। मृदा को वे सभी तत्व पुनः मिल जाते हैं जो कि फसल अपनी बढ़वार के समय उससे लेते हैं। अब देखो जो जैविक खाद है ना, वहाँ उसमें भी पोषक तत्व होते हैं, खूब है भाई। उर्वरक की जगह यदि जैविक खाद का भी उपयोग करोगे ना तो भी कोई परेशानी नहीं है, उनमें भी पोषक तत्व है। यदि एटलीस्ट पोषक तत्व कम भी मिलते हैं, लेकिन आपकी जो ज़मीन है, ज़मीन में ऑर्गेनिक कंटेंट तो बढ़ाएगा ना जैविक खाद, तो डबल तरीके से जो है प्रॉफिट करता है। प्राकृतिक खाद या जैविक खाद या हरी खाद के इस्तेमाल से भूमि की संरचना में सुधार आएगा। भाई आपकी जो प्राकृतिक खाद है या जैविक खाद है, हरी खाद, हरी खाद का मतलब होता है जी जैसे आपने कोई फसल है, फसल को ग्रो किया और आप जब फ्लावरिंग पुष्पन अवस्था पर आपने जुताई कर दी तो वो होती है हरी खाद। से भूमि की संरचना में सुधार आएगा, साथ ही रासायनिक उर्वरकों के दुष्प्रभावों से बचा जा सकेगा। समन्वित पोषण आपूर्ति प्रणाली अपनाने के लिए यह जरूरी है कि जैविक खादों व अन्य उर्वरकों का संतुलित मात्रा में उचित समावेश किया जाए। देखो ये जरूरी है।
क्या कहना चाह रहा है कि समन्वित पोषण आपूर्ति प्रणाली अपनाने के लिए यह जरूरी है कि जैविक खादों और अन्य उर्वरकों का संतुलित मात्रा में उचित समावेश, आपको जो भी करना है संतुलित मात्रा में करना है। तो ये एक छोटी सी जो है प्रस्तावना थी। अब बढ़ते हैं जैविक खाद की तरफ। जैविक खाद क्या है उसके बारे में देखते हैं। जैविक खाद उस खाद को कहते हैं जिसमें जीवों का अंश हो। ऐसी खाद को प्राकृतिक या कार्बनिक या जैविक खाद भी कहते हैं। जैविक खाद में मुख्यतः गोबर की खाद, देखो जैविक खाद को हम प्राकृतिक खाद भी कहते हैं, मतलब जैविक खाद जो जीवों के अंश से बनी हो, जिसमें आपके जीवों के अंश में, जीवों के अंश में यदि बात करें तो हो सकता है कि आपके पौधे आ जाएं, हो सकता है कि आपके जो है पौधों के अलावा जानवरों के अवशेष आ जाएं, या हो सकता है आपके जो है जीवों के अवशेष आ जाएं, बैक्टीरिया के, बैक्टीरिया उसमें कोई रोल कर रहा हो, आपके केंचुआ का कोई रोल हो, इसके अलावा फसलों का, ये सभी जो है जीवों के अंश, तो ये जीवांश खाद बनते हैं। ठीक है भाई। अब देखो जीवांश खाद में मुख्य रूप से आप देखो गोबर की खाद है, हरी खाद है, कंपोस्ट है, खली की खाद है, बर्मी कंपोस्ट है, नाडेप की खाद है, इसके अलावा हड्डी की खाद है, पोल्ट्री खाद है, मछली की खाद है, मानव विष्ठा है आदि की खाद आती है। मतलब आप देख सकते हो कि जैविक खाद में कितना ज़्यादा जो है आता है। ठीक है भाई, थोड़ा सा चाय का ब्रेक लेते हैं। चलिए माय डियर स्टूडेंट, थोड़ा सा चाय का ब्रेक लिया था इसलिए वीडियो को पॉज कर दिया था। आगे बढ़ते हैं। जैविक खाद की परिभाषा आपसे देखो एक नंबर में जैविक खाद की परिभाषा पूछी जा सकती है, ध्यान रखना, एक नंबर में आपसे जैविक खाद की परिभाषा पूछी जा सकती है। ठीक है भाई। अब देखिए जैविक खादों का वर्गीकरण, ये भी आपसे एक दो नंबर में पूछा जा सकता है। जैविक खादों का जो वर्गीकरण है ये आपसे एक या दो नंबर में पूछा जा सकता है और यहाँ से क्वेश्चंस भी शानदार बनते हैं। जैविक खादों के वर्गीकरण की बात करें तो इसमें देखो एक तो होती है स्थूल या कार्बनिक खाद और एक होती है सांद्रित या या कार्बनिक खाद है, सॉरी जैविक या कार्बनिक एक ही चीज़ है। सांद्रित जैविक खादें या सांद्रित कार्बनिक खादें कह दो, स्थूल जैविक खादें कह दो या स्थूल कार्बनिक खादें कह दो। अब देखो दोनों में क्या अंतर है। जो स्थूल है ना, जो बल्कि है, इनको ज़्यादा मात्रा में लेने की ज़रूरत पड़ती है। ज़्यादा मात्रा में जो आपकी जो ज़मीन होती है, जो आपका फील्ड होता है, उसमें ज़्यादा मात्रा में डालने की ज़रूरत पड़ती है। जबकि आपकी जो सांद्रित जो है, सांद्रित जो खादें होती हैं, इनको आपको ज़मीन में कम डालना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जो स्थूल खाद होती है, स्थूल खाद में जो कंटेंट जो होता है, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम अन्य तत्वों का जो कंटेंट होता है वो कम होता है। जबकि आपकी जो सांद्रित खाद होती है इसमें जो पोषक तत्वों का जो मात्रा है, जो कंटेंट है, वो ज़्यादा होता है। जब पोषक तत्वों की मात्रा ज़्यादा है तो हमें ये खेत में कम डालनी है, और जबकि स्थूल जो खाद होती है उसमें पोषक तत्वों की मात्रा क्या होती है, कम होती है, इसलिए हमें ज़्यादा डालने की ज़रूरत पड़ती है। तो देखिए क्या है, इनमें पोषक तत्वों की मात्रा कम होने के कारण इनका प्रयोग अधिक मात्रा में करना पड़ता है, जैसे गोबर की खाद, कंपोस्ट, मलमूत्र, सीरे की खाद आदि, प्रेसमड आदि। देखो मलमूत्र, सीरा, सीरा की खाद और इसके प्रेसमड, प्रेसमड जो है आपके जो गन्ने से, गन्ने से जो है जर्दरी जो होती है उससे प्राप्त होती है प्रेसमड, है ना, जो क्षारीय मृदाओं का सुधार करता है। प्रेसमड क्या करता है, क्षारीय मृदाओं का सुधार करता है। खुद तो अम्लीय प्रकृति का होता है और सुधार करता है क्षारीय मृदाओं का। इसी प्रकार से यदि मैं बात करूं प्यारे विद्यार्थियों, तो इसमें यदि बात करूं तो इनमें स्थूल या भारी कार्बनिक खादों की अपेक्षा पोषक तत्वों की प्रतिशत मात्रा क्या होती है, अधिक होती है। अतः अपेक्षाकृत इनकी मात्रा जो है कम प्रयोग में ली जाती है, जैसे कि खलियाँ, जैसे कि हम बात करें खलियाँ, तो ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है। यहाँ से क्वेश्चन भी आता है कि कौन सा खाद स्थूल है, कौन सा आ, ऐसे भी क्वेश्चन बनता है कि स्थूल कार, जो कार्बनिक खाद है उसका उदाहरण कौन सा है, कौन सा नहीं है, कौन सा सांद्रित जैविक खाद का उदाहरण है, जैसे मछली की गुआनो, ये सब सांद्रित में आते हैं आपके। हड्डी का चूरा, हड्डी का चूरा आगे शायद आपके देख लेते हैं आगे है क्या, ये देखो, हाँ ये ये है ना, ये देखो आपके जो है सांद्रित जो जैविक खाद है, इसमें केट जो खलियाँ हैं, जो खलियाँ तेल निकालने के बाद जो बचती हैं वो खलियाँ। इसके अलावा जो है आपके जो प्राणी जात जो खादें हैं, प्राणी जात जो खादें हैं जैसे सूखा हुआ खून, ऊँट, हड्डी की खाद, ये मछली की खाद, ये भी आपके है तो वैसे सांद्रित में आते हैं, लेकिन यहाँ पर अलग से लिख दिया गया है, इसको प्राणी जात खादें लिख दिया गया है। तो आपका जब क्वेश्चन आए, क्वेश्चन क्या आएगा कि खादों का वर्गीकरण कीजिए, क्वेश्चन क्या आएगा आपके एक नंबर में, ये आएगा दो नंबर में कम से कम, कि जैविक खादों का वर्गीकरण कीजिए, तब आपको तीनों के तीनों as it is with example आपको लिखने हैं। मैं आपको निश्चिंत रहो, मैं आपको एक क्वेश्चन पेपर भी दूंगा जो आपको खुद को लिखना रहेगा, लेकिन ये एप्लीकेशन में आपको मिलेगा। ठीक है भाई, और आगे बढ़ते हैं, यहाँ तक क्लियर है भाई खादों के बारे में। जैविक खादों का वर्गीकरण वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन आता है। फिर आगे देखते हैं जैविक खादों का मृदा में महत्व एवं प्रभाव। भाई सीधी सी बात है, जैविक खादों का मृदा में क्या तो महत्व है और क्या प्रभाव है, इसके बारे में देखते हैं। देखो जैविक खाद जैसे गोबर की खाद, हरी खाद, कंपोस्ट खाद, वर्मी कंपोस्ट आदि मृदा उर्वरता बनाए रखने, उत्पादन का स्तर रखने, पोषक तत्वों का सही परिमाण प्राप्त करने के लिए आवश्यक है। भाई सीधी सी बात है, जैविक खाद से जो मृदा है, मृदा में क्या हो रहा है, मृदा का पोषक तत्व, मृदा की उर्वरा शक्ति बढ़ रही है, उर्वरा शक्ति बढ़ेगी तो उत्पादक उत्पादन भी बढ़ेगा। ठीक है, जैविक खाद का प्रभाव केवल एक फसल तक सीमित नहीं रहता है, बल्कि उनका प्रभाव दो से तीन वर्षों तक मृदा में रहता है। आपने जब जैविक खाद डाली है तो ये ज़रूरी नहीं कि जैविक खाद जो है संपूर्ण रूप से पहली फसल ही पूरा यूज कर ले, वो अगले दो तीन वर्षों तक भी उपलब्ध रहती है, फिर से डाल दो अगले दो वर्ष बाद, है ना। जैविक खाद के उपयोग से मृदा में जैविक कार्बन में भी सुधार आता है। पौधों को अपना जीवन पूर्ण करने के लिए बीस पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, जो केवल उर्वरकों के प्रयोग से पूर्ण नहीं की जा सकती। अतः आवश्यक मात्रा में जैविक खादों के प्रयोग से प्रमुख तत्वों के साथ साथ गौण एवं सूक्ष्म तत्वों की भी पूर्ति आसानी से। देखो जो आपके जो उर्वरक होते हैं, उर्वरक में जनरली आप देखो नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम के ही ज़्यादा यूज किए जाते हैं, जबकि खादों में ऐसा नहीं है। खादों में आपके जो सूक्ष्म पोषक तत्व हैं, आपके बृहद पोषक तत्व हैं और अन्य भी पोषक तत्व हैं, कुल मिला के बीस, बीस, बीस कम से कम पोषक तत्व, जिसमें आपके आवश्यक पोषक तत्व भी आगे, जिसमें आपके क्रियात्मक, जिसमें आपके जो अनिवार्य पोषक तत्व हैं वो भी आगे, ये सभी मिलाकर आपके किसमें खाद में प्रेजेंट होते हैं। जबकि उर्वरक में ऐसा नहीं है। उर्वरक में या ज़्यादा से ज़्यादा डी ए पी खरीदने जाओगे तो नाइट्रोजन और फास्फोरस आ जाएगा, है ना। लेकिन जो आपकी जैविक खाद है, जैविक खाद में आपके सब होता है, आपके बृहद पोषक तत्व लगभग सब होते हैं, सूक्ष्म भी होते हैं। मतलब ओवरऑल मैं कह सकता हूँ कि जैविक खाद एक संतुलित आहार है किसके लिए, आ, जो है पौधों के लिए, ठीक है, तो ध्यान रखना है इसका, ठीक है भाई। चलिए, तो इनका जैविक खाद कहीं ना कहीं उर्वरा शक्ति को भी बढ़ा रहे हैं, पोषक तत्वों की मात्रा सभी पोषक तत्वों को प्रोवाइड करा रहे हैं, ठीक है। चलिए यहाँ तक क्लियर है, आगे बढ़ते हैं भाई। उम्मीद है आप कमेंट करेंगे, यदि कोई विद्यार्थी इस मेरी वॉइस को सुन पा रहा है इस टाइम तक, तो आप कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको ये क्लास कैसी लगी, क्लास कैसी लगी। आप यदि ट्वेल्थ के विद्यार्थी हैं तो मुझे मेरे जो नंबर डिस्प्ले हो रहा है इस नंबर पर आप मुझे ट्वेल्थ एग्री करके आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें ताकि मैं आपको ग्रुप में जोड़ लूँ। आगे बढ़ते हैं भाई। देखो, जैविक खाद के उपयोग से मृदा की भौतिक, रासायनिक एवं जैविक तीनों ही अवस्थाओं में सुधार होता है। देखो, जैविक खाद के उपयोग से चाहे भौतिक हो, रासायनिक हो, जैविक, कोई सी भी अवस्था हो, सब में सुधार हो। मतलब कुल मिला के जैविक खादों के प्रयोग से ओवरऑल मृदा में सुधार होता है। चलिए भाई, मृदा के भौतिक गुणों पर अब देखो, पहला क्या है कि जब आपने जैविक खाद डाली, जैविक खाद आपने डाली तो जो मृदा के जो भौतिक गुण हैं उनमें क्या-क्या परिवर्तन आएगा, कब, जब आपने जैविक खाद डाली है तब।
तो चलो देखते हैं। सबसे पहला, रेतीली हल्की मृदा सघन दानेदार संरचना हो जाती है। देखो जो रेतीली जो मृदा होती है जिसमें रेत ही रेत था, आपने जैविक खाद डाली तो वो दानेदार एकदम सघन हो जाती। बा भारी भूमि हल्की तथा भुरभुरी हो जाती है। परिणामतः भूमि की संरचना में सुधार होता है। भूमि की जो संरचना है उसमें सुधार होता है। इसके अलावा और देखो, मृदा की जल धारण क्षमता में वृद्धि हो जाती है, है ना। जल धारण क्षमता, जल को धारण, जल को पकड़ कर रखने की जो क्षमता है उसमें वृद्धि हो जाती है। और यदि जल धारण क्षमता कम होती है तो आप देखो बरसात का पानी बिल्कुल फिर नीचे चला जाता है, मृदा में नमी रहती नहीं है। जब आप फसल बुवाई करते हो तो नमी नहीं रहती है। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप जैविक खाद का उपयोग करो, जिससे क्या होगा कि मृदा में जो है जल धारण क्षमता में वृद्धि हो जाएगी। और देखो क्या हो रहा है, मृदा में वायु संचार में वृद्धि होती है। मृदा में क्या हो रहा है, जो वायु संचार है, वायु का आदान प्रदान जो है अच्छा हो रहा है, जिससे जड़ों की भी अच्छी वृद्धि होती है, लाभदायक सूक्ष्म जीवों की भी अच्छी वृद्धि होती है। चौथा है, पानी व वायु द्वारा मृदा अपरदन कम हो जाता है, जिससे मृदा संरक्षण होता है। देखो इससे मृदा संरक्षण भी होता है। और देखो मृदा का ताप नियंत्रित होता है। आप देखो रेतीली मृदा है, अब रेतीली मृदा का ताप देखो कभी गर्म हो जाता है, कभी एकदम ठंडा हो जाता है। तो अब उसमें आप क्या करो, ये जैविक खाद डाल दो, तो जैविक खादें डालने से जो तापमान है वो नियंत्रित रहता है भाई, है ना। तो आप फसल ले सकते हो उसमें। पौधों की जड़ों का विकास अच्छा होता है भाई, सीधी सी बात है, जब आप खाद डालोगे तो जड़ों का विकास भी अच्छा होगा। भूमि में जल अंतः स्पंदन अच्छा हो जाता है, भूमि में जो अंतः स्पंदन है वो अच्छा हो जाता है, इनफिल्ट्रेशन अच्छा हो जाता है, भूमि में नमी की अवस्था बनी रहती है, सब कुछ अच्छा हो जाता है। भूमि में जो मृदा में नमी बनी रहती है क्योंकि इनफिल्ट्रेशन भी अच्छा होगा, समझ रहे हो। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये सभी मृदा के जो भौतिक गुण हैं उस पर प्रभाव डालता है। किसका डालता है भाई? जैविक खादों के प्रयोग से मृदा पर ये भौतिक गुणों पर प्रभाव डालता है। यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है कि मृदा के भौतिक गुणों पर जैविक खाद का क्या प्रभाव डलता है, इस पर टिप्पणी कीजिए। दो नंबर में आ गया, एक नंबर में आ गया, कैसे भी आपसे पूछा जा सकता है। फिर आइए आगे, अब आपने जब यूज किया है तो भैया रासायनिक जो गुण हैं मृदा के भौतिक गुणों की बात कर ली, अब रासायनिक जो गुण हैं उन पर भी तो कुछ ना कुछ इफेक्ट पड़ रहा होगा, सब कुछ अच्छा होगा। मैं कह रहा हूँ मृदा के साथ सब कुछ अच्छा होगा। देखो पौधों को सभी आवश्यक पोषक तत्वों की पूर्ति के साथ साथ हार्मोन और एंटीबायोटिक्स की भी प्राप्ति हो जाती है जो विशेष लाभकारी होती है। आप देखो खुद ही जैविक खाद में आपके एंटीबायोटिक्स, हार्मोन सब चीज़ होती है, तो प्राप्ति हो जाए, पोषक तत्व, सभी पोषक तत्व प्राप्त हो रहे हैं। क्षारीय मृदा का पीएच मान कम हो जाता है, मतलब क्षारीय मृदा जिसका पीएच क्या है सात से ज़्यादा होता है, ऐसी मृदाओं का जब आप ये खाद डालते हो तो खाद से क्या है जो पीएच मान है वो भी कम हो जाता है, बैलेंस हो जाता है, है ना।
मृदा की क्षारीयता व लवणीयता में सुधार होता है। जैविक खाद के उपयोग से ऐसी भूमि जहाँ पर बहुत ज़्यादा लवण इकट्ठे हो गए, लवणीय भूमि है या क्षारीय, मतलब जो आपकी जो मृदा है वो खराब हो चुकी है, उसमें यदि सुधार करना तो आप जैविक खाद का उपयोग करो, इससे रासायनिक गुणों में सुधार हो रहा है। ठीक है भाई, चलिए और क्या हो रहा है देखते हैं। और देखो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, अब देखो यहाँ से क्वेश्चन वन लाइन भी बढ़िया क्वेश्चन बन सकते हैं। मृदा में कार्बोनेट कार्बन की मात्रा बढ़ रही है, कार्बनिक पदार्थ की मात्रा बढ़ रही है। मृदा में पाए जाने वाले विषैले पदार्थों का प्रभाव कम हो जाता है। जब आप गोबर की खाद ये जब आप यूज करते हो जैविक खाद, तो विषैले जो पदार्थ होते हैं उनका प्रभाव भी कम हो जाता है। और देखो जैविक खाद के उपयोग व अपघटन से मृदा में स्थिर तत्व विलयशील होकर पौधों को आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं। देखो ये समझाने वाला खुद ही जब आप रीड कर रहे हो ना तो खुद ही ऑटोमेटिक आपके दिमाग में आ रहा होगा, जो जो अच्छी चीज़ें वो आप लिख दो भाई, है ना। मृदा की पीएच में सुधार हो रहा है, मृदा की कार्बन की मात्रा में सुधार होता है, इसके अपघटन से जो है आप देखो पौधों में जो घुलनशील अघुलनशील जो पोषक तत्व है तो वो घुलनशील हो जाते हैं तो पौधे को प्राप्त हो जाते हैं। और देखो मृदा की उभय प्रतिरोधी क्षमता, बफरिंग कैपेसिटी और धनायन विनिमय क्षमता में वृद्धि होती है, है ना। बफरिंग कैपेसिटी मतलब जो आदान प्रदान होता है, जो आयनों का आदान प्रदान होता है, है ना, वो सब। धनायन विनिमय क्षमता जो भी हम कह सकते हैं कि मृदा में मृदा में बहुत से जो तत्व होते हैं, सिलिकेट्स होते हैं, उनमें एक क्षमता होती है धनायन विनिमय क्षमता, उसमें भी सुधार आता है, है ना, ताकि जो अच्छी अच्छी चीज़ें उनको पकड़ कर रखा जा सके इस टाइप से, है ना। तो ध्यान रखें इसका। चलिए भाई, तो ये हो गया आपके जैविक गुणों पर प्रभाव। और देखो जब आप जैविक खाद डाल रहे हो, आप जब जैविक खाद डाल रहे हो तो मृदा के जैविक गुणों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, आखिर वहाँ के जो जीव हैं, वहाँ का जो जैविक गुण है उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा भाई, वो देख लेते हैं क्या क्या प्रभाव पड़ेगा। देखो पहले भौतिक गुण देखे, फिर रासायनिक गुण देखे, फिर जैविक गुण देते हैं। जैविक गुण का मतलब है कि आपके जीव जंतु जीवाणुओं की जो है सक्रियता बढ़ जाएगी, नाइट्रोजन फिक्सेशन होगा, उससे संबंधित जो भी कुछ है वो आप लिख दो। देखो कैसे मृदा में लाभकारी जीवाणु की संख्या बढ़ जाती है जब जैविक गुणों पर प्रभाव हम देख रहे हैं किसका, जब आपने जैविक खाद डाला है उसका जैविक गुणों पर प्रभाव देख रहे हैं तो मृदा में लाभकारी जीवाणुओं की संख्या में वृद्धि हो जाती है। जीवाणुओं की क्रियाशीलता में वृद्धि होने के कारण पौधों को पोषक तत्व आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं। आप देखो जब जीवाणु हैं उनकी क्रियाशीलता में वृद्धि हो जाएगी तो बहुत से जीवाणु आप देखो राइजोबियम है, एजोटोबैक्टर है, जो स्पेरिलम है, ये सभी नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं। स्ट्रेप्टोमाइसिस और ये सब फास्फोरस का अवशोषण बढ़ाते हैं।
है ना। बेसिलस अबामोरी, बेसिलस जो है थुरिंजिएंसिस, ये सभी जीवाणु मृदा में उपस्थित रहते हैं, इनकी क्रियाशीलता बढ़ जाती है और पौधे की वृद्धि के लिए लाभदायक होते हैं। क्यों? जैविक खाद डालने से। और देखो, जैविक खाद मृदा में सूक्ष्म जीवों के लिए भोजन व ऊर्जा प्रदान करती है, जिससे सूक्ष्म जीवों द्वारा मृदा में होने वाली नाइट्रिफिकेशन, अमोनीकरण, नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्रिया बढ़ जाती है। भाई आप देखो, जब आपने जैविक खाद डाला तो सूक्ष्म जीवों, सूक्ष्म जीव होते हैं जैसे राइजोबियम और बहुत सारे जो आपके एजोटोबैक्टर है, जो स्पाइरिलम है ना, विजिनेट, ये सभी नाइट्रोजन का फिक्सेशन करते हैं, तो ये सभी क्रियाशील, क्रियाशीलता बढ़ जाती है इनकी। नाइट्रिफिकेशन होता है, नाइट्रोजन का अवशोषण बढ़ जाता है, अमोनिफिकेशन होता है, है ना, अमोनीकरण भी होता है। इसके अलावा नाइट्रोजन का स्थिरीकरण होता है, वायुमंडलीय जो नाइट्रोजन होती है वो पौधे के लिए उपलब्ध रूप में परिवर्तित होती है। कौन करता है वायुमंडलीय नाइट्रोजन को? सूक्ष्म जीव करते हैं। सूक्ष्म जीवों की क्रियाशीलता कब बढ़ेगी? जब आप जैविक खादों का उपयोग करोगे। अब उर्वरक का उपयोग करोगे तब तो नहीं बढ़ेगी भैया, सीधी सी बात है, रसायनों का उपयोग। इसलिए आप आपके घर में जैविक खाद को बढ़ावा दें। साथ ही मृदा में वायुमंडल से नाइट्रोजन का स्थिरीकरण तीव्र गति से होने लगता है तथा जीवा, जीवाणु जटिल पदार्थों को विच्छेदित कर आयनित रूप में पौधे को उपलब्ध कराते हैं। बहुत से ऐसे जटिल पदार्थ होते हैं जो मृदा में तो उपलब्ध होते हैं, लेकिन अब वो टूट नहीं रहे हैं। तो वो अगर ये जो जीवाणु जो होते हैं उन जटिल पदार्थों को क्या छोटे-छोटे चीज़ों में रूपांतरित कर देते हैं अन्य रूपों में, तो वो पौधे को उपलब्ध हो जाते हैं भाई। ये सब सूक्ष्म जीवाणु जीवाणु का काम है। और जीवाणु कब ज़्यादा रहेंगे? जब आप जैविक खाद डालोगे तभी। ठीक है भाई, यहाँ तक हो गया। जैविक गुणों में भिन्नता हो रही है। और देखो और क्या क्या हो रहा है। फिर आ जाइए आप एक चीज़ में हम अंतर देख लेते हैं। देखो कितना बढ़िया बिंदु है। नहीं, पहले वो देखने के अंतर, अच्छा अंतर देख लेते हैं। हम्म, चलिए भाई, अंतर है आपका, उम्मीद है आपको दिखाई दे रहा होगा अंतर। चलिए अब देखो अंतर क्या क्या है हम देख लेते हैं भाई। ये आपके, अब ये अंतर आपके एग्जाम में आ गया, चार नंबर में भी आ सकता है, दो नंबर में भी आ सकता है कि जो कार्बनिक खाद होती है और आपका जो उर्वरक होता है, इन दोनों में जो है अंतर बताओ भैया, है ना। एक नंबर में आ गया तो एक या दो लिखने, दो नंबर में आ गया तो तीन या चार लिखने, एग्जामिनर लिख के देगा। यदि चार नंबर में आए तो आपको पूरे अंतर लिखने हैं, समझ रहे हो। तो बेसिक चीज़ें आप खुद ही दिमाग से लगा सकते हो, खुद अच्छी अच्छी चीज़ें लिख सकते हो। जैसे कि पहले हम बात करें, क्वेश्चन कैसे भी बन सकता है ना। अजय भाई, चलिए, पहला क्या है? पहला कार्बनिक खाद, ये पेड़ पौधों तथा जंतुओं के भागों तथा अवशेष पदार्थों को सड़ाकर बनाए जाते हैं। आप देखो जो कार्बनिक खाद है वो बनाए कैसे जाते हैं? जंतुओं के अवशेष और पौधों को सड़ाकर ही तो आप खाद बनाओगे, हैं। गोबर को सड़ाकर आप खाद बनाते हो, फसल के अवशेषों को सड़ाकर आप वर्मी कंपोस्ट बनाते हो, समझ रहे हो। तो ये सब टराटर, ये सब क्या है? खाद है। तो आप क्या कर रहे हो? पेड़ पौधों, जंतुओं के भागों, अवशेषों, फसल के जो अवशेष हैं उनको आप सड़ाकर क्या बनाते हो? खाद बनाते हो। जबकि रसायनों की बात, उर्वरक की बात करें, ये अनेक रासायनिक क्रियाओं द्वारा तत्वों तथा खनिज पदार्थों से कारखाने में तैयार किए जाते हैं। जो आपके उर्वरक होते हैं वो कारखाने में तैयार किए जाते हैं भाई, है ना। रसायनों का बहुत केमिकल का उपयोग होता है। आइए दूसरा, इधर पौधों में पौधों के सभी आवश्यक तत्व उपस्थित रहते हैं, परंतु पोषक तत्वों की मात्रा सघन नहीं होती है। देखो यहाँ पर क्या है, जैविक खाद में जितने भी पोषक तत्व हैं वो लगभग उपस्थित होते हैं जैविक खाद में, लेकिन जो क्वांटिटी है, उनकी जो मात्रा है वो बहुत कम होती है, लेकिन उपस्थित सारे सब तत्व रहते हैं। उर्वरक के साथ ऐसा नहीं है। उर्वरक में क्या पोषक तत्वों की मात्रा काफ़ी सघन होती है, कोई भी पोषक तत्व है, परंतु इनमें एक या दो आवश्यक पोषक तत्व ही मिलते हैं। भाई मात्रा ज़्यादा हो रही है, जैसे मैं बात करूं F Y M, F Y M जो है, जैसे मैं बात करूं एफ वाई एम है ना, अब एफ वाई एम की जो मात्रा है वो 0.5% जो है इसमें नाइट्रोजन होती है एफ वाई एम में। और इसी तरह से इधर मैं देखूं यूरिया, यूरिया में 46% नाइट्रोजन होती है। तो आप देखो ना, ये यूरिया क्या है, एक उर्वरक है। अब आप देखो पोषक तत्वों की मात्रा काफ़ी इसमें सघन है, बहुत ज़्यादा मात्रा है, जबकि इसमें पोषक तत्वों की मात्रा क्या है, कम है। लेकिन यहाँ पर देखो, यहाँ पर केवल एट यूरिया में केवल एट ही नाइट्रोजन ही मिलेगा, जबकि आपको जैविक खाद में सब मिलेगा, सभी पोषक तत्व आपको मिलेंगे, समझ रहे हो। इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। फिर आइए तीसरा बिंदु क्या कह रहा है, पौधों को पोषक तत्वों की प्राप्तता धीरे धीरे होती रहती है, इनका प्रभाव प्राय एक से दो वर्ष तक मृदा में बना रहता है। जब आप जैविक खाद डालते हो ना, तो ऐसा नहीं है कि जो पोषक तत्व हैं वो फसल एक ही साल में ले ले, धीरे धीरे अगले साल की फसल ले ली, धीरे धीरे, मतलब धीरे धीरे पोषक तत्व मिलते हैं। दूसरा, आपके जो जैविक खाद डालने से कार्बन कार्बन जो कंटेंट है वो भी बढ़ता है, समझ रहे हो। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है, इनमें क्या है, इनके पोषक तत्व पौधों को लगभग एक सप्ताह में ही प्राप्त होने लगते हैं, इनका अवशेष प्रभाव मृदा में अधिक समय तक नहीं रहता है।
आपने डाला यूरिया तो ज़्यादा ज़्यादा सात आठ दिन में यूरिया पूरा खत्म। पौधे ने लिया तो लिया, नहीं लिया तो नष्ट हो जाएगा, समझ रहे हो, ये होता है। और जबकि ऐसा जैविक खाद में क्या, जैविक खाद आपने डाली तो भैया एक दो साल चलेगा, ये सदाबहार चीज़ है, ये चाइना माल है, समझ रहे हो। चलिए अजय भी इधर आ जाओ। इन खादों को इन खादों को फसल की बुवाई से काफ़ी पहले प्रयोग करना पड़ता है। जब आप जैविक खाद का उपयोग कर रहे हो तो आप फसल बुवाई से एक या डेढ़ दो महीने पहले आप यूज करो, क्योंकि इनके प्रयोग करने से काफ़ी समय पश्चात जब ये सड़ जाते हैं तब पौधों को प्राप्त होते हैं। सीधी सी बात है, जब आप जैविक खाद उपयोग कर रहे हो तो आप डेढ़ दो महीने पहले ही आप यूज करो, क्योंकि डेढ़ दो महीने दो महीने कम से कम इसको सड़ने में लगते हैं, और जब सड़ेंगे तभी आपको जो उर्वरक हैं, पोषक तत्व, सॉरी उर्वरक नहीं पोषक तत्व हैं वो प्राप्त होंगे। यहाँ पर क्या है भैया, आपने डाला, सभी तत्व विलय अवस्था में बस शीघ्र पौधों को उपलब्ध होते हैं, अतः इनका प्रयोग फसल की बुवाई के समय या खड़ी फसल में किया जाता है। और ये आपके जो उर्वरक होते हैं ये जैसे ही आपने डाले और उपलब्ध होना प्रारंभ हो जाएंगे, क्योंकि ये तुरंत विलय हो जाते हैं और शीघ्र पौधों को उपलब्ध हो जाते हैं। खड़ी फसल में आप डाल दो। फिर आ जाइए पांचवा, इनमें मृदा जलधारण क्षमता बढ़ती है। आप देखो इसमें क्या हो रहा है, जो मृदा की जो जलधारण क्षमता है वो बढ़ जाती है, और इनके प्रयोग से मृदा जलधारण क्षमता नहीं बढ़ती है। वेरी इंपॉर्टेंट। जब आप मृदा में जल को पकड़ के रखने की जो क्षमता है, जल धारण क्षमता होती है, और जब जब मृदा जो है जल को पकड़ के रखेगी तो हमें ज़्यादा सिंचाई की जरूरत नहीं पड़ेगी, जो नमी है वो भी बनी रहेगी। बुवाई के समय में जैसे रबी फसल होती है, रबी फसल के लिए ज़रूरी है नमी की मात्रा का उपस्थित होना, या बीज के अंकुरण के लिए ज़रूरी है नमी की मात्रा का उपस्थित होना। जब जल धारण क्षमता बढ़ेगी तो नमी की मात्रा भी बढ़ेगी, तो आराम से। इसके अलावा और देखो, इनके प्रयोग से मृदा का वायु संचार सुधरता है। इनके प्रयोग से क्या हो रहा है, मृदा का वायु संचार सुधरता है, जबकि उर्वरकों का मृदा वायु संचार पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। और देखो इसमें देखो, सभी आवश्यक तत्व प्राप्त होने के कारण पौधों की संतुलित वृद्धि होती है। सभी आवश्यक तत्व प्राप्त होने के कारण क्या है, पौधों की जो है संतुलित सभी आवश्यक तत्व, आप देखो इसमें जितने भी आवश्यक आपके सत्रह पोषक तत्व होते हैं वो प्राप्त होते हैं, जबकि इनके प्रयोग से पौधों की संतुलित वृद्धि नहीं होती है, क्योंकि उर्वरकों के सभी तत्व पौधों को प्राप्त नहीं होते हैं। आप देखो जो उर्वरक होते हैं उसमें कोई एक ही तत्व होता है, एक या दो या मैक्सिमम तीन, जबकि यहाँ तो सत्रह के सत्रह पोषक तत्व हैं, लेकिन कम क्वांटिटी में मानते हैं, लेकिन इसके हार्मफुल इफेक्ट भी हैं, इसके हार्मफुल इफेक्ट नहीं है। ये कार्बन कंटेंट भी बढ़ा रहा है, ये तो बढ़ा ही नहीं रहा है उर्वरक, समझ रहे हो। तो ये सारी चीज़ें ये नोट करो आप, वीडियो पॉज करके आप। चलिए आगे बढ़ते हैं, और भी अंतर हैं, और भी अंतर देखते हैं इसमें हम।
आगे बढ़ते हैं। इसके प्रयोग से कार्बन नाइट्रोजन अनुपात मृदा में संतुलित रहता है। देखो जो सी एन रेशो रहता है और जनरली सी एन रेशो जो है, जो सी एन रेशो है ये टेन दस अनुपात एक होना चाहिए, तो ये पूरा जो है मेंटेन रहता है भाई इसमें, ठीक है, ये ध्यान रखें। इसमें क्या होता है, ये मेंटेन रहता है, ठीक है। ये अनुपात और इसमें बात करें तो यह अनुपात जो सी एन रेशो होता है उर्वरक के प्रयोग से जो है संतुलित नहीं रहता है। फिर इसमें आ जाइए, मृदा ताप पर अच्छा प्रभाव पड़ता है, इसका जो है जो मृदा ताप होता है उस पर अच्छा प्रभाव पड़ता है। मृदा ताप पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है उर्वरकों का, ठीक है। और आ जाओ दसवां, इनके प्रयोग से मृदा में कार्बनिक पदार्थ की मात्रा बढ़ जाने से उसके अपरदन में कमी आती है। जो मृदा का जो कटाव है, मृदा का जो अपरदन है उसमें कमी आती है। क्यों? क्योंकि कार्बोनेट जब कंटेंट बढ़ गया है तब, जबकि यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर मृदा अपरदन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो कुल मिला के जैविक खाद बहुत ज़रूरी है भाई। और देखो, अत्यधिक मात्रा में भी प्रयोग करने से मृदा पर हानिकारक प्रभाव नहीं पड़ता है। आप जैविक खाद कितना भी प्रयोग करो कोई भी हानिकारक प्रभाव नहीं है। और ये बावले उर्वरकों को आप उपयोग कर लो, फसल आपकी आधी तो नष्ट ही हो जाएगी। अगर आप उर्वरक ज़्यादा यूज कर रहे हो तो फसल और मृदा दोनों पे हानिकारक इफेक्ट है भैया, समझ रहे हो। और आ जाओ, खादों के प्रयोग से मृदा में उपस्थित अविलेय तत्व विलेय रूप में परिवर्तित हो जाते हैं, क्योंकि कार्बोनेट पदार्थों के सड़ने से कार्बोनेट अम्ल बनता है। यहाँ पर क्या हो रहा है, अब जब आप खाद यूज कर रहे हो तो जो अविलेय तत्व हैं वो किसमें रूपांतरित हो जाते हैं, विलेय तत्व में हो जाते हैं, क्योंकि कार्बनिक पदार्थों के सड़ने से क्या बनता है, कार्बनिक अम्ल बनता है। यहाँ पर ऐसा संभव ही नहीं है यहाँ पर। और देखो, इनके प्रयोग से फसलों की जलमान घटती है। जब आप जैविक खाद यूज कर रहे हो तो जो जलमान होती है वो घटती है, आपको ज़्यादा सिंचाई करने की ज़रूरत नहीं है। जबकि इधर उर्वरकों का यदि आप उपयोग करते हो तो सिंचाई की बहुत ज़्यादा आपको जल की ज़रूरत पड़ेगी। और देखो, इनके प्रयोग से मृदा की प्रत्यारोपण क्षमता यानी बफरिंग कैपेसिटी बढ़ जाती है भाई। बफरिंग कैपेसिटी आदान प्रदान की क्षमता बढ़ जाती है, एक जगह से दूसरी जगह का मूवमेंट बढ़ जाता है उर्वरकों का, पोषक तत्वों का, है ना। जबकि उर्वरकों के प्रयोग से मृदा की प्रत्यारोधन क्षमता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है भाई। एक स्थान से दूसरे स्थान पर मूवमेंट हो रहा तो आराम से पौधों को उपलब्ध हो जाएगा भाई। तो ये सारी चीज़ें, ये सब जो हैं आपके क्या हैं प्यारे विद्यार्थियों, ये आपके दोनों के मध्य के अंतर हैं। ठीक है भाई, चलिए।
अंतर हो गया। अब नेक्स्ट क्लास में जो है हम देखेंगे, नेक्स्ट क्लास में जो है हम देखेंगे गोबर की खाद। इसके लिए गोबर की खाद क्या है क्या नहीं है, इसके बारे में पूरा हम डिटेल से एप्लीकेशन पर जो है आपको लाइव आना है। तो एप्लीकेशन आपको परचेज करनी है और बता दूं आपको जो है एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है भाई, Agri Power JAIPUR। इस एप्लीकेशन पर आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ एग्रीकल्चर का कोर्स उपलब्ध रहेगा। ये आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। ओके प्यारे विद्यार्थियों, यदि आप ट्वेल्थ के विद्यार्थी हैं तो मुझे व्हाट्सएप पर ट्वेल्थ एग्री करके आप लिखें, ट्वेल्थ एग्री, ये मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें। आप कौन से स्कूल से पढ़ रहे हो, कुछ ना कुछ मैं आपकी हेल्प जरूर करूँगा। ओके प्यारे विद्यार्थियों, thank you so much for watching video, thank you so.